हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो भी स्टुडेंट भी ये फाइनल येर के हैं तो उनके लिए जो है मैं उनका प्रीवेस कोश्चन पेपर लेके आर खाऊं 2023 जून का तो सबसे पहले आप लोगों का जो सब्जेक्ट का कोड है बी ए पी वाई 302 और बी ए पी एस 302 जिन भी स्टुडेंट का ये सब्जेक्ट का कोड है तो ये कोश्चन पेपर उन लोगों का है तो सबसे पहले आप लोगों को जो सब्जेक्ट का नाम है वो सो हो रहा होगा तो चलिए अभी देखते हैं कि किस टाइप के कोश्चन आपकी जो है इस सब्जेक्ट में पूछ तो सबसे आप लोगों को सबसे पहले बता दू कि यह जो question paper है दोस्तो 70 marks का है और जो यह 70 marks का question paper है इसको two parts में divide किया गया है section A और B तो A में जो है आप लोगों से जो है पांच question पूछे गए हैं जिसमें से सिर्फ आप लोगों को जो है दो question का ही answer करना है और यहाँ पे जो एक question है आप लोगों का वो है 19 marks का तो यानि जो हमारा section A है वो है हमारा 38 marks का तो दोस्तों यहाँ पे जो आपको यह 5 questions सो हो रहे हैं तो courses करना है आप लोगों को कि इन 5 questions के जो answer है वो एक बार आप लोगों देखें क्योंकि अगर आप इन questions के answer देखते हैं तो यहाँ से एक question तो जरूर आपके exam में repeat होगा तो अगर एक question भी repeat होता है तो आप लोगों के 19 marks यहाँ से confirm हो जाएंगे उसके बाद आजाता है हमारा section B तो section B में दोस्तों आप लोगों से जो है 8 question पूछे गए हैं exam बे और जो एक question आपको करना है वो है 8 marks का तो 8 में से सिर्फ आपको 4 question का ही answer करना है तो यानि जो हमारा यहाँ पर section B है वो है हमारा 32 marks का और यहाँ पर जो आपको यह questions हो रहे हैं तो कोसिस कीजिएगा कि इन questions के answer आप लोग देखें क्योंकि इन ही questions में से कुछ question आपके exam में repeat होंगे अगर यहाँ से जो है 2 या 3 question भी repeat हो जाते हैं section B से तो आप लोगों के 16 number यहाँ से confirm हो जाए तो टोटल आपके 35 और 30 आप लेके आ सकते हैं इन questions के answer देखें तो try कीजिएगा कि इनके answer एक बर आप लोग देख ले और साथी ही मैं आप लोगों को बता दू कि मैंने आप लोगों के लिए WhatsApp भी बनाया हुआ है अगर आप लोगों ने जोइन नहीं किया हुआ है तो इस मिलते हैं आपको हमारी next वीडियो में तब तक के लिए bye bye and have a good day